हेलो फ्रेंड्स, हमारे आसपास कई ऐसी औषधीय गुण वाली वनस्पति मौजूद है जिनका इस्तेमाल हमारे स्वास्थ्य को कई तरीके से लाभ पहुंचा सकता है। इन्हीं में से एक है स्पिरुलिना। यह एक एल्गी यानी पानी में पाई जाने वाली वनस्पति है जिसका नाम आपके लिए नया हो सकता है, लेकिन इसका इस्तेमाल सालों से एक कारगर aayurvedic औषधि के रूप में किया जाता रहा है। इस वीडियो में आप इसी अपरिचित स्पिरुलिना के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में आपको वैज्ञानिक प्रमाण के साथ स्पिरुलिना के फायदे और इससे संबंधित अन्य जरूरी बातों की जानकारी मिलेगी। पहले हम जानते हैं स्पिरुलिना है क्या। स्पिरुलिना जल में पाई जाने वाली वनस्पति है। यह ताजे पानी में पाई जाती है। इसे हरी, नीली एल्गी, एल्गी के नाम से भी जाना जाता है। यह अपने पोषक तत्वों और स्वास्थ्य लाभों की वजह से काफ़ी प्रयोग में लाई जाती है। इस नीले हरे शैवाल में एक तीव्र स्वाद और गंध होती है जो कई स्वास्थ्य लाभ पहुंचा सकती है। कैंसर से बचाव के लिए स्पिरुलिना टैबलेट्स। स्पिरुलिना में फाइकोसाइनिन नाम यौगिक होता है जो शोध होता है। शोध के मुताबिक यह यौगिक कैंसर के जोखिम को और इससे बचाव में कुछ हद तक मदद कर सकता है। शोध बताते हैं कि स्पिरुलिना शरीर में कीमोप्रिवेंटिव प्रभाव प्रदर्शित कर सकता है। वहीं हम यह भी बता दें कि कैंसर एक घातक बीमारी है। इसका इलाज किसी घरेलू नुस्खे से संभव नहीं है। अगर कोई इस बीमार से बीमारी से ग्रस्त है तो डॉक्टरी उपचार अवश्य करवाना चाहिए। उच्च रक्तचाप करें नियंत्रित। उच्च रक्तचाप या हाई ब्लड प्रेशर एक ऐसी समस्या है जो हृदय रोग का कारण बन सकता है। बीपी को कम करने के लिए स्पिरुलिना का उपाय किया जा सकता है। एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रदर्शित एक शोध के मुताबिक स्पिरुलिना में एंटी हाइपरटेंसिव गुण होते हैं, जिसके कारण यह उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में सहायक हो सकती है। हृदय के लिए लाभकारी। ऐसे कई शारीरिक विकार हैं जो हृदय रोग का कारण बन सकते हैं, जैसे मोटापा, डायबिटीज और उच्च रक्तचाप। अगर किसी को हृदय रोग से बचना है तो उसके कारणों को दूर करना जरूरी है। यह स्पिरुलिना टैबलेट्स की मदद से किया जा सकता है। इसमें एंटी हाइपर लिपिडेमिया, लिपिड को कम करने वाले, मोटापे एवं डायबिटीज को नियंत्रित करने वाले गुण पाए जाते हैं, जो हृदय रोग के जोखिम को कम करने में मददगार हो सकते हैं। वहीं इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर को फ्री रेडिकल्स के प्रभाव से बचाकर हृदय रोग की आशंका को कम कर सकते हैं।
मस्तिष्क स्वास्थ्य। स्पिरुलिना के फायदों में मस्तिष्क स्वास्थ्य भी शामिल है। यह दिमाग में ए बी प्रोटीन के संचय को कम करती याददाश्त को रोक सकती है। स्पिरुलिना मस्तिष्क में सूजन को भी कम करने में सहायक माना गया है। इसलिए यह पार्किंसंस रोग, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक विकार के उपचार में भी सहायक हो सकता है। स्पिरुलिना नए न्यूरॉन्स बनाकर न्यूरॉन न्यूरोनल घनत्व में भी सुधार कर सकता है, जिससे मस्तिष्क स्वास्थ्य बना रह सकता है। इम्यून सिस्टम, पोषक तत्वों की कमी की वजह से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली यानी इम्यूनिटी में कमी आती है। अध्ययनों के मुताबिक स्पिरुलिना में मौजूद पोषक तत्व पोषण संबंधी कमियों को दूर कर इम्यूनिटी में सुधार कर सकते हैं। इम्यूनिटी में होने वाले बदलाव की वजह से ही टी कोशिकाओं के उत्पादन में होने वाले परिवर्तन को रोकने में स्पिरुलिना सहायक है। एनीमिया। एनीमिया का मतलब रक्त में हीमोग्लोबिन या लाल रक्त कोशिकाओं में कमी होना। एनीमिया के कारण लंबे समय तक कमजोरी और थकान का एहसास शरीर में रहता है। स्पिरुलिना में मौजूद आयरन और फोलेट की वजह से स्पिरुलिना टैबलेट्स लेने से लाल रक्त कोशिकाओं के हीमोग्लोबिन की मात्रा में बढ़ोतरी हो सकती है और इम्यून सिस्टम को मजबूती मिल सकती है। पाचन शक्ति बेहतर करे। बात जब पाचन शक्ति बेहतर करने की हो तो सबसे पहला नाम सामने आता है फाइबर। यह पाचन क्रिया मजबूत बनाता है और कब्ज से आराम दिला सकते हैं। वही ये पेट में लंबे समय तक भरे रहने का एहसास बनाकर वजन को नियंत्रित करने में भी मदद कर सकते हैं। बता दें कि फाइबर से भरपूर होने के कारण ही यह कैप्सूल का सेवन पाचन शक्ति को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। इन्फ्लेमेशन से बचाव। स्पिरुलिना अपने कई गुणों के लिए जाना जाता है, जैसे immunomodulatory, antioxidant, anti cancer, anti hyperlipidemic और एंटी डायबिटिक गुण। वही इन्हीं में से एक एंटी इंफ्लेमेटरी भी है। दरअसल इसका मुख्य घटक फाइकोसाइनिन है, जो एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों में समृद्ध होता है। इसलिए कहा जा सकता है कि स्पिरुलिना शरीर में इन्फ्लेमेशन को रोकने व नियंत्रित करने में एक अहम भूमिका निभा सकती है। स्पिरुलिना में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेशन गुण गठिया के उपचार में भी सहायक हो सकते हैं। एच I V spirulina के फायदे बताते हुए इस वीडियो में हम जिक्र कर चुके हैं कि यह इम्यूनिटी को बढ़ा सकती है। ऐसे में ये एच I we के मरीज जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर हो गई है, उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली को ठीक करने में मदद कर सकती है। साथ ही इसके बढ़ते इन्फेक्शन की गति को धीमा भी कर सकती है।
आर्सेनिक विषाक्त से बचाव। आर्सेनिक एक ऐसा एलिमेंट है जो धरती के नीचे पानी, हवा सब जगह पाया जाता है, लेकिन इसमें न तो गंध होती है और न ही कोई स्वाद। अगर इसकी मात्रा शरीर में ज़्यादा हो जाती है तो विषाक्तता यानी पॉइजनिंग हो सकती है। यहाँ स्पिरुलिना शरीर को आर्सेनिक से बचाने में भी मदद कर सकती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और इम्यूनिटी प्रभाव आर्सेनिक को शरीर में जमने से रोक सकते हैं। कैंडिडा के लिए स्पिरुलिना के लाभ कई है। इसमें मौजूद पोषक तत्व कैंडिडा से भी बचा सकते हैं। दरअसल कैंडिडा एक फंगस है जो शरीर के साथ ही लगभग हर जगह मौजूद रहता है। यह इम्यून सिस्टम कमजोर होने पर संक्रमण की तरह शरीर में फैलने लगता है। इसमें एंटीफंगल गुण होते हैं जो कैंडिडा होने के खतरे को कम करने में सहायक साबित हो सकते हैं। आँखों के लिए उपयोगी। जब आँखों पर अधिक प्रकाश पड़ता है तो उससे आँखों पर ऑक्सीडेटिव तनाव का प्रभाव पड़ता है, जिससे अंधापन हो सकता है। इससे बचने के लिए स्पिरुलिना का उपयोग किया जा सकता है। दरअसल स्पिरुलिना में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण आँखों को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचा सकते हैं और कम होती आँखों की रोशनी के जोखिम से भी बचा सकते हैं। वहीं स्पिरुलिना आँखों से जुड़ी बीमारी जैसे मोतियाबिंद और डायबिटीज की वजह से आँखों को होने वाले नुकसान से भी बचाव का काम कर सकती है। स्किन एजिंग। स्पिरुलिना में टायरोसिन, विटामिन ई और सेलेनियम होते हैं। ये सभी तत्व चेहरे के एजिंग प्रभाव को कम करने के लिए जाने जाते हैं। टायरोसिन तत्व त्वचा कोशिकाओं की उम्र बढ़ने की गति को धीमा कर सकते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा पर झुर्रियों का कारण बनने वाले फ्री रेडिकल्स को खत्म कर सकते हैं। पानी की मदद से स्पिरुलिना पेस्ट को झुर्रियों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। बालों के लिए स्पिरुलिना के फायदे। बालों का बढ़ना एकदम से रुकने की वजह शरीर में जरूरी पोषक तत्वों जैसे प्रोटीन, फैटी एसिड और आयरन की कमी भी हो सकती है। इसलिए पोषक तत्वों का खजाना स्पिरुलिना को बालों की ग्रोथ के लिए लाभदायक माना जाता है। इसमें बालों के लिए आवश्यक पोषक तत्व मौजूद है, जिसके कारण यह इन तीनों की कमियों को पूरा कर सकता है। इससे झड़ते बालों की समस्या से भी आराम मिल सकता है। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.